आज हमारे किचन में आलू और मटर की सब्जी बनी है तो उसको बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा तो मेरा वीडियो एंड तक देखिए। Ranjana Sweet Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमने दो चम्मच तेल ले लिया है, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो अभी हम डालेंगे राई, अभी हम थोड़ा डालेंगे सिंगदाना और अच्छे से हिला लेंगे। गैस हमें बिल्कुल धीमा ही रखना है, पूरी सब्जी बनेगी तब तक गैस को हम बिल्कुल धीमा ही रखेंगे। अभी हमने अल-, अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है और अच्छे से हिला लेंगे। एक तेज पत्ता है जो मैंने छोटा-छोटा काट लिया था और छोटी-छोटी सूखी हुई लाल मिर्ची है और दो लवंग है, तो डाल के अच्छे से हिला लेंगे। और एक हरी मिर्ची है ये जो बिल्कुल भी तीखी नहीं है, काट के डाल दिया हमने। छः सात कड़ी पत्ता डाला है और एक छोटा प्याज काट के डाला है, अच्छे से हिला लेंगे। तो अभी दोस्तों हमने एक आलू है जो छोटा-छोटा काट लिया है, वो डालेंगे, अच्छे से हिला लेंगे। और एक कटोरी मटर है, ये भी डाल के अच्छे से हिला लेंगे। और अभी हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और फिर अच्छे से हिला लेंगे। और ऊपर एक थाली रखेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमारी सब्जी अंदर की जले ना। तो हम, हमको एकदम धीमी आंच पे ये सब्जी पकानी है। तो पाँच सात मिनट के बाद हम सब्जी को देख रहे हैं। तो देखिए सब्जी हमारी आधी पक चुकी है, तो हिला लीजिए। अभी हम इसमें डालेंगे मसाला। तो अभी एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और अच्छे से हिला लेंगे। तो दोस्तों अभी हमारे आलू पके नहीं हैं, सिर्फ आधे ही पके हैं, तो अच्छे से हिला लीजिए। फिर से हम ऊपर थाली रख लेंगे और पानी है अंदर तो हमारी सब्जी जलेगी नहीं। तो देखिए तो अभी हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार है, आलू अच्छे से पक चुके हैं। तो अगर कढ़ाई आपकी पतली है तो बार-बार देखते रहिए, नहीं तो सब्जी पूरी जल जाएगी। तो ये है खोपरा जो मैंने खीस लिया है और इसमें डाल दिया है खीसा हुआ खोपरा। अभी हमने डाला है धनिया और लास्ट में अगर आपको खट्टा पसंद है तो नींबू डाल दीजिए और फिर अच्छे से हिला लीजिए। तो हमारी सब्जी बिल्कुल अच्छे से तैयार है दोस्तों। अगर मेरी सब्जी आपको पसंद आई है तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।